आप लोग? उम्मीद है कि अच्छे होंगे और सबसे अच्छा चल रहा होगा। अगर आप पढ़ाई कर लें तो पढ़ाई अच्छी चल रही होगी और रिजल्ट का इंतजार तो सब कर रहे हैं, जैसे लेवल फाइव का कैंडिडेट भी और लेवल थ्री का कैंडिडेट भी। तो इस वीडियो के माध्यम से हम बताते हैं कि आपका कमेंट का जवाब और मेरा आंसर रहता है। तो अगर आप लोग को भी कोई को, कोई डाउट है डीवी या मेडिकल या Joining के रिगार्डिंग या ट्रेनिंग के रिगार्डिंग, तो आप लोग भी कमेंट कीजिए और उस कमेंट का जवाब हम धीरे धीरे वीडियो के माध्यम से दे दिया करेंगे। तो देखिए, अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगता है तो अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। चलिए वीडियो, thank you. आज का पहला कमेंट है कि अनिरुद्ध मिश्रा जी का कमेंट है कि मैं अपने शेड्यूल्ड डीवी के दिन नहीं पहुंच पाया था, क्या कोई चांस है जाने का? हाँ भाई चांस है। एक आप लोग के जब डीवी का एडमिट कार्ड आया था तो उसमें एक ब्लॉक डेट भी होगा, आप उस ब्लॉक डेट में चले जाना डीवी करवाने। और आप अगर पूछेंगे तो रीज़न बता देना, परफेक्ट रीज़न कि आप क्यों नहीं आए थे। इसे याद रखना कि दो ही रीज़न चलेगा, या तो आपका कोई गवर्नमेंट का एग्जाम होना चाहिए और या तो आपका अगर तबीयत ख़राब रहेगा तो वो रीज़न चल जाएगा आपके ब्लॉक डेट में जाने का। तो आप देख लीजिए क्या करना है। एक दूसरा क्वेश्चन है कि भाई आपको कैसे पता लगा कि आपका फर्स्ट बैच में हो जाएगा, कोई लेटर आया है या कोई मेल आया है या पर्सनल? देखिए कल मेरा ट्रेनिंग का डेट आ गया था, बारह दिसंबर से मेरा ट्रेनिंग है, नौ दिसंबर को वहाँ पे हमको वहाँ जाना पड़ेगा डीआरएम ऑफिस में। तो यही इसी में ये पूछ रहे हैं कि मेरा नाम फर्स्ट बैच में ही आ गया, तो ये पूछ रहे हैं कि कैसे हमको पता चला कि मेरा ट्रेनिंग फर्स्ट बैच में ही होगा। तो देखिए बताते हैं कि जब आपका डिवीजन वाइज डिवाइड होगा ना तो आपको मेरिट लिस्ट दिया जाएगा कि आपके सीरियल वाइज नाम के अनुसार ही आपका Joining होगा। तो उसी सीरियल वाइज नाम के आधार पर ही ये सबको बुलाते हैं किसमें, ये ट्रेनिंग के टाइम उसी सीरियल वाइज नाम पे। और वो कब कैसे डिसाइड होता है मेरिट, वो आरआरबी के मार्क के आधार पर डिसाइड होता है। एक क्वेश्चन है कि ट्रेनिंग में हम लोग को कितना पेमेंट करना होता है। देखिए ट्रेनिंग में हम लोग को है ना सिर्फ खाना का पेमेंट करना पड़ता है। तो एक दिन हम गए थे जेड आर टी I, तो उनसे हम पूछे थे कि क्या होगा, तो खाना का चार्ज पूछे थे, तो वो बोले थे कि दो सौ रुपये पर डे के हिसाब से चार्ज लगेगा और संडे संडे क्लोज रहता है, मतलब संडे को आपको बाहर खाना पड़ेगा, सिर्फ खाना का चार्ज लगेगा और कोई चार्ज नहीं लगेगा। आगे क्वेश्चन है कि भाई मेरा स्टेशन मास्टर डिवीजन बेंगलोर में Joining Date बाईस दिसंबर है और B S C C C G L का एग्जाम तेईस से चौबीस दिसंबर कंफर्म हो गया, प्लीज़ बताएं मैं क्या करूं। तो देखिए Joining Date है ना बाईस दिसंबर को, तो ऐसा कीजिए आप Joining करने नहीं जाइए बाईस दिसंबर को, और Joining करने कब जाइएगा तो आप तेईस बाईस तेईस दे दीजिए, बाईस तेईस को एग्जाम दे दीजिए, उसके बाद आप Joining करने जाइएगा। तो पच छब्बीस सत्ताईस जब आपको मौका मिले तीन चार दिन के आसपास आप चले जाइएगा और उनको बोल दीजिएगा कि प्रॉपर रीज़न बता दीजिएगा सर मेरा एग्जाम था इसीलिए हम नहीं आ पाए थे, कोई दिक्कत नहीं होगा। एक आंखों देखा हाल बता देते हैं कि एक लड़का का था Joining था नौ नंबर से पंद्रह नंबर के बीच, तो वो उस डेट में नहीं गया था, वो गया था दस दिन बाद। तो उनसे पूछा तो बोला कि मेरा मतलब डॉक्यूमेंट नहीं बना था अच्छे से इसीलिए हम नहीं आए थे, तो कोई दिक्कत नहीं हुआ, उनसे प्रॉपर ज्वाइन हो गया, तो आप भी बाद में जा सकते हैं।
ट्रेनिंग लेटर बाय पोस्ट आएगा या फिर ईमेल के माध्यम से? देखिए मेरा ज्वाइन ट्रेनिंग का लेटर आ गया तो इसी पे ये पूछ रहे हैं। तो देखिए हुआ क्या है कि जब आपको डिवीजन बाय डिवीजन अलॉट होगा ना, तो अब तो टेक्नोलॉजी वाला ज़माना आ गया, तो वो क्या करेंगे, पहले ही आपको व्हाट्सएप में व्हाट्सएप ग्रुप में डिवाइड कर देंगे कि इतना मतलब ज्वाइन ज्वाइन डिवीजन के आधार पे आपको व्हाट्सएप ग्रुप में डिवाइड हो जाएगा। तो उसके बाद जो भी आपका नोटिस आएगा ना, तो वही ग्रुप के माध्यम से ही आएगा। आ, हो सकता है कि मेल भी आ जाए, लेकिन मेरा आया था व्हाट्सएप ग्रुप के ग्रुप के माध्यम से ही हमको पता चला था। भाई जी गुड्स गार्ड के लिए डीवी और मेडिकल में नाम आया है, ज्वाइनिंग हो जाएगी क्योंकि मैं सीएसएफ की ज्वाइनिंग 28 दिसंबर को है, वह मैं छोड़ रहा हूँ। और ये बोल रहे हैं कि वो मैं छोड़ रहा हूँ, 28 दिसंबर को ज्वाइनिंग है, वो मैं छोड़ रहा हूँ। देखिए अगर आपका आई सिक्स बाय नाइन है प्रॉपर बिना ग्लास के, तो आप गुड्स गार्ड के लिए क्वालिफाई हैं। आप है ना एक बार ऐसा कीजिए कि गुड्स गार्ड का मेडिकल दे दीजिए। अब मेडिकल में अगर आप पास हो जाइएगा, मेडिकल में पास हो जाइएगा तब तब सी एस एफ की ज्वाइनिंग छोड़ दीजिएगा, क्योंकि बहुत से लड़के रेलवे मेडिकल में फेल भी हो जाते हैं। और हाँ, आप ये पता कर लीजिए कि सी एस एफ की ज्वाइनिंग जो 28 दिसंबर को है, इसको कब तक आप ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे अंदाज से 15 से 20 दिन आप डिले कर सकते हैं, या तो आपका सेकेंड ज्वाइनिंग लेटर जरूर आएगा। तो आपका इंतजार कीजिए और गुड्स गार्ड का मेडिकल का जब स्टेटस आ जाएगा तब आप प्रॉपर रूप से ज्वाइनिंग छोड़ दीजिएगा, अभी मत छोड़िए, मेरा यही राय है। भैया मेरी मार्कशीट खो गई थी और अभी मैंने न्यू बनवा लिया जिसमें सेकंड कॉपी लिखा है और डेट भी प्रेजेंट टाइम की लिखी है, जबकि ग्रेजुएशन 2018 में ही हो गया। और डीवी में फॉर्म रजिस्ट्रेशन के लास्ट डेट तक की डेट चाहिए, उनको कोई इशू होगा या एफिडेविट बनवा लूँ, प्लीज़ जेन्युइन रिप्लाई। देखिए है क्या, आपका तो हो ही गया था, नया बनवाए हैं तो, तो उनको भी मालूम चलेगा कि न्यू आप सेकेंड बनवाए हैं, तो आप एक एफिडेविट बनवा लीजिए, ये ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। आगे का क्वेश्चन है क्या सर, एक candidate medical fit but training time में आई प्रॉब्लम हो गया, क्या सर इसको रिजेक्ट कर देंगे? क्या कर दिए? नहीं भाई, रिजेक्ट नहीं करेंगे। आप आप फिट, एक बार मेडिकल फिट हो गए, अगर रेलवे में आप एंट्री ले लिए हैं, अगर आपके आई में प्रॉब्लम होगा तो होगा क्या कि आपको जैसे स्टेशन मास्टर के लिए फिट होंगे, तो अगर आपके आई में प्रॉब्लम होगी तो आपको ऐसा पोस्ट पे दिया जाएगा जहाँ पे आई का ज़्यादा काम नहीं रहता, लेकिन आपको रिजेक्ट नहीं करेंगे। आगे एक क्वेश्चन है कि गुड्स गार्ड की ट्रेनिंग कब से स्टार्ट होगी? देखिए डिपेंड करता है कि आप किस डिवीज़न से हैं, और <clears throat> जब आपका गुड्स गार्ड का रिजल्ट आ जाएगा, सॉरी ये डीवी हो जाएगा, फिर ज्वाइनिंग हो जाएगा, ज्वाइनिंग और डीवी के होने के बाद जब आपका मतलब ट्रेनिंग पीरियड मतलब ट्रेनिंग सेंटर खाली रहेगा तब से आपका ट्रेनिंग शुरू हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है कि सर जी पैनल में नाम आ जाने के बाद ज्वाइनिंग लेटर आएगी ना, क्योंकि मैं सी एस एफ की ज्वाइनिंग 28 को है, वो मैं छोड़ रहा हूँ। हाँ भाई, अगर आपका पेन पैनल में नाम आ जाता है ज्वाइनिंग तो आप तब कंफर्म आप छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आगे क्वेश्चन है कि सर मेरा लेवल लेवल फाइव का पंद्रह को डीवी इलाहाबाद बोर्ड से, बट मेरा डिग्री का रिजल्ट एक मंथ बाद में आया था, कोई दिक्कत हो सकती है क्या, प्लीज़ रिप्लाई। देखिए डिग्री का रिजल्ट जब एक मंथ बाद आया था तो आप लेवल फाइव का जो फॉर्म फिल किए थे उसमें अपना आप परसेंटेज किस आधार पर बताए थे। अगर आपका रिजल्ट उससे पहले आ गया था, मतलब फॉर्म भरने के दिन के मतलब पहले आ गया था, तब तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन तब तक अगर आपका रिजल्ट नहीं आया था और आप अपने मन से अगर परसेंटेज लिख दिए तब प्रॉब्लम हो सकता है। या आप क्या कहना चाहते हैं आप खुल के बता दीजिए, कमेंट कीजिए, हम उसका जवाब बढ़िया से दे देंगे। सर मेरे पास ग्रेजुएशन का मार्कशीट और प्रोविजनल सर्टिफिकेट है, यूनिवर्सिटी से निकालने में टाइम लग रहा है, डीवी के दिन तक अगर नहीं निकल पाया तो क्या करूं? जीरोक्स मार्कशीट पर इशू पंद्रह फरवरी 2019 का डेट है, हो सकता है न्यू मिले उस पर 2022 का डेट, इसलिए क्या करें, प्लीज़ रिप्लाई। पहले तो आप ओरिजिनल मार्कशीट और प्रोविजनल सर्टिफिकेट निकालिए तभी कुछ बात होगा, क्योंकि जीरोक्स कॉपी से तो आपका डीवी नहीं होगा ना। आप ओरिजिनल निकालिए, चाहे उस पर कुछ भी डेट हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप उस पर ओरिजिनल डेट निकालो। जो आपका मार्कशीट होगा ना उस पर भी पुराना ही डेट होगा, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं आप नया बनवाइएगा तो 2022 का डेट होगा। आप पुराना वाला ही, आप नया वाला पहले ओरिजिनल निकलवाइए ना, उसी से काम होगा ना। मेडिकल रिपोर्ट जो मिलेगा उसको कहाँ देना होगा, प्लीज़ रिप्लाई। देखिए एक तो बात, जब आपका मेडिकल होगा तो आपको मेडिकल रिपोर्ट मिलेगा नहीं, वो डॉक्टर खुद रख लेंगे, वो सिर्फ आपको बता देंगे कि आप पास हो या फेल, आप उनसे पूछ लीजिएगा तो वो बोल देंगे यस you are fit और नॉट. कहीं कहीं डॉक्टर नहीं भी बोलते हैं, मैक्सिमम जगह डॉक्टर बता देते हैं कि आप पास हो या फेल। भाई हम Joining के टाइम पर आने के साथ क्या क्या लेके जाना पड़ेगा, प्लीज़ रिप्लाई। देखिए नॉर्मली है कि आपका तीन से चार महीना ट्रेनिंग चलेगा एस एम पोस्ट के लिए, तो आप <laughs> कपड़ा वगैरह लेके जाइए। और ट्रेनिंग का जो ड्रेस रहता है, जैसे ड्रेस कोड आपको दिया होगा, ठीक, ड्रेस कोड आपको मिला होगा कि क्या क्या पहनना है, खाकी पैंट पहनना है, ऊपर हाफ सा, ऊपर वाइट और नीचे वाइट पैंट वाइट शर्ट पहनना है, ये तो हो गया क्लास के टाइम। और फिजिकल के टाइम खाकी पैंट पहनना है, ये सब वगैरह ड्रेस है, यही सब लेके जाना है, कपड़ा वगैरह बाकी एक्स्ट्रा कुछ नहीं लेके जाना। एक क्वेश्चन है कि बड़े भाई Joining से पहले पुलिस, पुलिस वेरिफिकेशन हुआ या डायरेक्ट Joining हुआ कि नहीं? देखिए अब है ना लेवल सिक्स के लिए मेरा जहाँ तक अंदाज़ा है, अभी जितना भी जितना भी बोर्ड का Joining हो रहा है पुलिस वेरिफिकेशन नहीं हो रहा है। पुलिस वेरिफिकेशन आपका होगा कब? तो होगा कि जब आप ज्वाइन कर लीजिएगा ना, तो कभी भी बोर्ड आपके घर पे पुलिस वेरिफिकेशन के लिए लेटर भेजेगा आपके थाना में, वो पुलिस वेरिफिकेशन उसी टाइम हो जाएगा। आप ड्यूटी पर रहिएगा और इधर आपका पुलिस वेरिफिकेशन हो जाएगा। Joining सबका हो गया है या न्यू अभी केवल 120 का ही हुआ है? देखिए Joining सबका हो गया है लगभग <clears throat> जितना लोग का पैनल आया है, लेकिन ट्रेनिंग अभी 120 का ही हुआ है और जो कि बैच बाय बैच धीरे धीरे सबका हो जाएगा। एक क्वेश्चन है कि मैं सिग्नेचर और Photo Upload नहीं कर पाया, अब क्या करूं? देखिए देखिए कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप अपलोड कर नहीं कर पाए तो कोई दिक्कत नहीं है। आप वहाँ जाइएगा ना, जैसे मेरा डिवीज़न में हुआ था क्या क्या लड़का लोग का वो चेक ही नहीं किए थे कि कौन अपलोड किया कौन नहीं किया। आप एक्स्ट्रा फोटो वगैरह लेके चले जाइएगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से जाओ ज्वाइन करना, टेंशन लेने की बात नहीं है। एक क्वेश्चन है कि भाई मैंने ट्वेल्व के बाद डिप्लोमा किया था। ये क्वेश्चन है कि भाई मैंने डिप्लो मैंने ट्वेल्व के बाद डिप्लोमा किया था, तो डिप्लोमा मेंशन नहीं किया था क्योंकि वो लास्ट ईयर चल रहा था फॉर्म भरते वक्त, और मेरा ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट भी ट्वेल्व का डिप्लोमा में जमा हो गया। तो क्या मुझे डिप्लोमा से जाकर transfer certificate and character certificate बनवाना होगा या डिप्लोमा की वैल्यू नहीं है? हाँ भाई, डिप्लोमा की वैल्यू है, आप डिप्लोमा से ही कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनवा लीजिए। ये डिप्लोमा आपका यूज होगा जब आपका डिपार्टमेंटल एग्जाम होगा ना, तो इसमें आप डिप्लोमा यूज कीजिएगा आराम से और आप अच्छे पोस्ट पे चले जाइएगा। तो आप डिप्लोमा से ही जाके अपना सर्टिफिकेट ले लीजिए, कैरेक्टर और ट्रांसफ़र। सर मैं गुवाहाटी जोन से हूँ, मेरा डीवी है नेक्स्ट वीक, डिपार्टमेंट एनओसी नहीं दे रहा है, तो normal resignation at joining time देंगे करके अंडरटेकिंग अंडरटेकिंग पे मान जाएंगे या मेरा गया मुजफ्फरपुर में एक मेरे दोस्त का ऐसा कोई इशू कर दिया तो सात दिन का टाइम नहीं दी तो कैंडिडेटरी कैंसिल कर दूंगा बोला। देखिए आप क्या कीजिए, डीवी के टाइम पे है ना, आप उनको बोल दीजिए कि अभी एनओसी नहीं दे रहा तो हम Joining के टाइम सबमिट कर देंगे। जब आपका डीवी हो जाएगा, मेडिकल भी हो जाएगा, जब आपका Joining Letter आ जाएगा तो आप रिजाइनेशन दे दीजिएगा और आपका उसी से हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। एक क्वेश्चन है क्या आगे खुशबू कुमारी के, सर मेरा डिपार्टमेंट एनओसी दे रहा नहीं दे रहा है, मैंने फॉर्म में लिखा था कि मैं सेंट्रल एम्प्लॉय हूँ, क्या अंडरटेकिंग लेकर मैं Joining टाइम रिलीविंग ऑर्डर दूंगा तो मान जाएंगे? हाँ वो मान जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। वो आप जब रिजाइन दे रिजाइनेशन दीजिएगा ना तो वो रिलीविंग ऑर्डर लेटर देंगे, वो लेकर मान जाएंगे। ये ये हम पढ़े थे, देखिए जब हम लोग का आया था ना अपॉइंटमेंट लेटर, तो उसमें प्रॉपर लिखा हुआ था कि रिलीविंग ऑर्डर दीजिएगा तो आपका काम हो जाएगा। चलिए वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगे तो अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक भी जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो देखने के लिए thank you, आपका दिन शुभ हो।